बस इसकी चार बूंदें डालनी हैं और आप अपने गुड़हल के पौधे पर बहुत ज़्यादा कलियाँ भी ले पाएँगे और जिनके गुड़हल की कलियाँ बिना खिले हुए गिर रही हैं या फिर हिबिस्कस से जुड़ी हुई जो भी प्रॉब्लम है, वो इस ड्रॉप से, चार ड्रॉप डालने से आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएँगे। गुड़हल के पौधे पर अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुई है और काफ़ी सालों से पौधा लगा हुआ है। कई लोग कह रहे हैं कि दो तीन साल से प्लांट लगा रखा है, अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुई है। तो प्रॉपर खाद देने से ऐसा हो नहीं सकता कि गुड़हल में फ्लावरिंग ना हो, क्योंकि प्लांट्स कोई कोई जो होते हैं वो हेवी फीडर होते हैं, उन्हें ज़्यादा खाद की ज़रूरत पड़ती है। और हम लोग जब सिस्टमेटिकली अपने पौधे को फीड नहीं करते हैं तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। लेकिन गुड़हल में सबसे पहली जो प्रॉब्लम होती है वो मिलीबग्स की होती है और मेरे पौधे में आप देख सकते हैं शंखनुमा चीज़ पत्तियों पर चिपकी हुई है। इसका यदि इलाज नहीं किया गया तो थोड़े दिनों में ये पत्तियाँ धीरे धीरे सारी ख़त्म होने लगेंगी। तो जैसे देखिए इस पौधे पर मैं आपको दिखा रही हूँ, सारी पत्तियाँ ये कीड़े खा गए थे, लेकिन अब फ्रेश पत्ती देखिए अच्छी आ रही है। जब कली बन रही है तो फ्रेश लीव्स निकल करके आ रही है। कहने का मतलब है सॉल्यूशन तो हर एक प्रॉब्लम का है और घरेलू सॉल्यूशन मैं हमेशा समझती हूँ कि फ़ायदेमंद रहता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, एक चम्मच शैम्पू लेना है और उसमें दो तीन बूंदे तेल की डालनी है। बेटर होगा नीम ऑयल डालिए। नीम ऑयल नहीं है तो कोई भी आप ऑयल जो आपके पास है वो दो तीन बूंद डालिए और अच्छे से आप उससे स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे करेंगे तो आप देखेंगे इंस्टेंट ही आपके पौधे में चमक भी आ जाएगी और फ़ायदा भी होगा। लेकिन इसे रिपीट कब करना है वो आपके पौधे के रिक्वायरमेंट्स पर डिपेंड करता है कि आपके पौधे में फंगस जा चुका है या नहीं गया है, तब आप इसे दो या तीन दिनों के बाद रिपीट करेंगे, अदरवाइज़ फिफ्टीन डेज़ पर। देखिए एक और गुड़हल का पौधा है, इस पर बहुत सारी कलियाँ बन रही हैं। कहने का मतलब है जितने भी हिबिस्कस हैं सब में कलियाँ बन रही हैं और ऐसा नहीं है कि हमारे पौधे में मिलीबग्स या किसी भी कीड़े का अटैक नहीं होता, होता रहता है, लेकिन टाइम टू टाइम सॉल्यूशन हम इसका निकालते जाते हैं। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, ये एक चीज़ है PLant BOOSTER, इसको ख़रीदने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और जो लोग लिंक कॉपी नहीं कर पा रहे हैं वो टेक्स्ट करेंगे तो लिंक प्रोवाइड हो जाएगा। इसके चार बूंद यदि आप डायरेक्टली सॉइल में डालते हैं, एक तो इजी टू यूज़ है, यानी कि इसे बस चार बूंद डायरेक्टली सॉइल में डाल देना है, ऊपर से वाटरिंग कर देना है। ये PLant BOOSTER है, यानी आपके पौधे पर पत्तियां पीली हो रही हैं या फिर फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो ये सारी समस्याओं को सॉल्व करेगा। और इसे वीक में एक बार करना है शुरू में जब पौधे के फ्लावरिंग का टाइम है, और यदि फ्लावरिंग का टाइम नहीं है तो आप मंथ में एक बार जस्ट न्यूट्रिशन के लिए इसे यूज़ करेंगे। ये जो PLant BOOSTER है ये यदि आप नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इस जगह पे आप घरेलू चीज़ों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा केमिकल खाद ही फ़ायदा पहुंचाएगा, लेकिन उन लोगों के लिए है जिनके पास टाइम नहीं है या फिर जो लोग थोड़ा इंस्टेंट फ़ायदा चाहते हैं।
बाकी देसी नुस्खा तो मैं अक्सर आपको बताती रही हूँ। अब यदि पौधा स्वस्थ है, कई लोग लिख रहे हैं पत्तियाँ ही पत्तियाँ आ रही हैं लेकिन फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो बनाना पील वाले फर्टिलाइज़र को दीजिए और मैं भी देती रहती हूँ बनाना पील्स के फर्टिलाइज़र को। इसके लिए आप चार पाँच केले के छिलके सुखा लीजिए, कट करके सुखा सकते हैं और फिर पाउडर बना लीजिए, क्योंकि सर्दियों में ये पाउडर फॉर्म में ही डालेंगे आप तो सही रहेगा। गर्मियों में लिक्विड बनाकर डालिए और सर्दियों में पाउडर फॉर्म में। ये मैं अक्सर हर एक वीक अपने पौधे को देती हूँ, यानी फीड करती हूँ लिक्विड फॉर्म में या ड्राई फॉर्म में, और मैं देखती हूँ कि इससे फूलों का साइज़ तो बड़ा बड़ा आता ही है, साथ ही साथ कलियाँ बहुत बनती हैं। आप प्याज के छिलके को पानी में भिगो करके दे दे सकते हैं। कई बार मैं आपको बताती हूँ, यदि रेगुलर व्यूअर हैं तो आपने देखा होगा। प्याज के छिलकों को भी रात भर पानी में भिगो करके रखना है और फिर अगले दिन उसके वाटर को यूज़ करना है। ऐसे ही आप बनाना पील्स को भी पानी में भिगो कर रखेंगे और नेक्स्ट डे यूज़ करेंगे। वीक में एक या दो बार कर सकते हैं, तीन बार भी कर सकते हैं। ऑर्गेनिक है तो इसका कोई हार्मफुल रिजल्ट नहीं होगा। इसका पाउडर बना सकते हैं, प्याज के छिलके का पाउडर बना लीजिए या फिर आप बनाना पील्स का भी पाउडर बना लीजिए और एक एक चम्मच हर एक दो तीन दिनों पर अपने पौधे को देते जाइए। आप देखेंगे इससे पौधे ज़्यादा स्वस्थ हैं। बेसिक बातें बता रही हूँ जो गुड़हल के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और जो लोग न्यू बिगनर हैं उनको ये हेल्प करेगा। गुड़हल के पौधे को यदि आप लगा रहे हैं अभी नर्सरी से लाकर तो छः से कम से कम छः से दस इंच के बीच के कंटेनर में लगाइए और गुड़हल पर ज़्यादा फ्लावरिंग तभी होगी जब आप इसे सिस्टमेटिकली पोटेशियम खाद देते रहेंगे। स्टार्टिंग में जब आप पौधा लगा रहे हैं तो वर्मी कंपोस्ट डालिए या किसी भी प्रकार के कंपोस्ट को डालिए, क्योंकि उससे पत्तियाँ नहीं मुड़ती हैं और पत्तियाँ लश ग्रीन निकल करके आती हैं। और जब पौधा फ्लावरिंग के स्टेज में आ जाए तो फिर आप इस पर पोटेशियम युक्त खाद दीजिए।
मंथ में एक बार आधा चम्मच कॉफ़ी यही बनाना पील वाले फर्टिलाइज़र।
फर्टिलाइज़र में मिला करके अपने सभी गुड़हल के पौधों को यदि आप देते हैं तो फूलों की संख्या निश्चित तौर पर बढ़ेगी। और ये जो कॉफ़ी होता है ये आपके पौधे के सॉइल के लिए बहुत ही एक बढ़िया फीडर है, आप कह सकते हैं बढ़िया खाद होता है जो सॉइल को बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन प्रदान करता है। आपके गुड़हल के फूल खिल चुके हैं तो डेड हेडिंग ज़रूर कर दिया करें, यानी कि कट करके हटाएँगे तो वहाँ से न्यू ब्रांच आएगी। में गुड़हल का विशेष ध्यान रखिए, सर्दियों में भी फ्लावरिंग होती है, आप इसे प्रॉपर सनलाइट वाले एरिया में रखिए, पानी एक या दो दिन गैप करके दीजिए। लेकिन हाइब्रिड गुड़हल में अच्छी फ्लावरिंग होती है, देसी वाले में भी होती रहती है, तो आप इसे खाद ज़रूर दे दिया करें। गुड़हल को अभी तक यदि आपने रिपॉट नहीं किया है तो अब ना करें तो बेहतर होगा, बसंत में करें, क्योंकि अब बारिश सभी जगह पे जाने लगी है। और डीप कट यदि आप लगाना चाहते हैं तो अब आपको बसंत ऋतु तक वेट करना चाहिए, यानी स्प्रिंग तक। साल में दो बार अपने पौधे की कटाई छटाई आप अच्छे से कर सकते हैं, खासकर गुड़हल की बरसातों में और फिर स्प्रिंग के सीज़न में। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।